नमस्कार, स्वागत है आपका। देख रहे हैं आप लोग Jyotish Zara Hatke, मैं हूं आपके साथ एस्ट्रो फ्रेंड आपका। और दिवाली स्पेशल सीरीज चल रही है इस समय, लगातार पर डे हम कुछ न कुछ नया लेकर के आ रहे हैं। दिवाली 4 नवंबर को है, अमावस्या की रात, कार्तिक अमावस्या, तंत्र की रात होती है। दिवाली एक ऐसा समय है जब आप तमाम तांत्रिक क्रियाएं कर सकते हैं और इन तांत्रिक क्रियाओं का लाभ ले सकते हैं। इन तांत्रिक क्रियाओं का लाभ ले सकते हैं। ये तांत्रिक क्रियाएं आप सबको सकारात्मक करने के लिए हम बताते हैं। आज की तांत्रिक क्रिया अविवाहितों के लिए है जिनकी शादी नहीं हुई है। एन केन प्रकारेण सक्षमता होते हुए भी जो विवाहित नहीं हो पा रहे हैं, किसी न किसी कारण से विवाह रुक जाता है, चाहे लड़की हो या लड़का, दोनों के लिए खास प्रयोग हम लेकर के आए हैं। जैसा कि आप लोग को ज्ञात है, हमने बताया भी है, कुंडली में द्वितीय और सप्तम का संबंध विलंब विवाह का कारक होता है। सप्तम सप्तमेश के साथ शनि राहु या छठे और आठवें के स्वामी बैठ जाएं कहीं पे भी, तो भी विवाह में 3 से 4 वर्ष का विलंब हो जाता है। बहुत स्वाभाविक सी बात है ये और बहुत स्पष्ट योग होता है। अब द्वितीय और सप्तम के साथ अगर द्वादश के स्वामी का भी संबंध बन जाए तो विवाह में और बाधा आती है और कई बार शादी नहीं हो पाती। कई बार आपके ही मन से ऐसा होता है कि यार छोड़ो ना, आप कौन शादी करेगा। लेकिन अगर कहीं भी एक रत्ती इच्छा है कि आप चाह रहे हैं कि हाँ शादी होनी चाहिए, तो दिवाली की रात 11 से 1 के बीच में अब जो हम प्रयोग बताने जा रहे हैं इसे जरूर कर लीजिएगा। एक केले का पत्ता ले लीजिए। पहले भी हमने केले के पत्ते पे खिचड़ी खाने के लिए बताया था, याद करिएगा, शादी के लिए। यहाँ केले का पत्ता लीजिए, हल्दी और सिंदूर देसी घी से घोलकर इस पत्ते के दोनों तरफ अपना नाम और गोत्र लिखिए। दोनों तरफ लिखना है और किसी भी तरफ रख दीजिए, ऐसे आगे से चाहे पीछे से रखकर इस, इस पत्ते पर आटे के 3 दिए जला दीजिए। आटे के 3 दिए घी से जलाना है। एक मुंह की बाती निकालिएगा। आटे का दिया लोई बनाकर छोटी सी, दिए को फ्रिज में रख देंगे तो थोड़ा सा जल्दी टाइट हो जाएगा। आटे के 3 दिए पत्ते पर रखकर जला दीजिए मोमबत्ती से और बैठ जाइए सामने और मंत्र बोलिए मेरे साथ।
ओम दुम दुर्गायै नमः। ओम दुम दुर्गायै नमः। चार छः मिनट इसे कर लीजिए। दिया उठाकर पूजा स्थान पर कहीं पे भी रख दीजिए और पत्ते को गद्दे के नीचे डालकर सो जाइए। सुबह इस पत्ते को दिवाली की अगली सुबह, जैसे इस बार चार नवंबर को दिवाली तो पाँच तारीख को सुबह नहाकर पत्ते को ले जाकर कहीं पे डाल आइए। अब एक प्रश्न आप लोग करेंगे अभी नीचे कमेंट बॉक्स में कि अगर केले का पत्ता ना हो तो क्या करें, तो फिर आप उपाय नहीं कर सकते, इसका कोई विकल्प नहीं है। क्षमा चाहेंगे, भाग्यशाली होगा अगर आपके आसपास केले का पत्ता मिल जाएगा। पत्ता छोटा टुकड़ा काटिएगा, बहुत बड़ा टुकड़ा काटने की आवश्यकता नहीं है। आपका नाम और गोत्र ही लिखना है। लिखने के लिए रिंग फिंगर का इस्तेमाल करिएगा। हल्दी और सिंदूर घी के साथ गीला करके उसी से लिखना है। तो करिए ये प्रयोग, ठाकुर जी की कृपा रही तो एक महीने के अंदर में विवाह का शुभ संदेश आपको जरूर मिल जाएगा। Thank you. मुलाकात कर सकते हैं उनतीस तीस तारीख को कानपुर और इसके बाद इकतीस तारीख से गाजियाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, श्री राधे।